हरे क्रिष्णा राथी राथे आज की कथा में आप सभी बगतों का हार्दिक स्वागत है भगवान श्रिक्रिष्ण और शिमती राथारानी की क्रिपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे 9 अप्रेल 2024 आज है मंगलवार का दिन और आज आप सुनेंगे चैत्र मास की कथा का 15 माध्याए और आज से चैत्र नवरातरी का प्रारंभ हो रहा है और हिंदू 9 वर्ष का प्रथम दिन भी है तो आप सभी को चैत्र नवरातरी और 9 वर्ष की मंगल शुभ कामना है माभगवती जगदंबा की कृपा से आपका आने वाला वर्ष सुखमे हो इसी मंगल कामना के साथ आज की कथा का प्रारंब करते हैं सुम शर्मा ने कहा हे भामिनी ब्रह्मचरे के लक्षन का विस्तार पुर्वग वर्णन करो सुमना बोली हे नाद सदा सत्यभासन में जिसका अनुराग है जो पुन्यात्मा होकर साधुता का आश्रे लेता है रितु काल प्राप्त होने पर अपने इस्त्री के साथ समागम करता है स्वयम दोशों से दूर रहता है और अपने कुल के सदाचार का कभी त्याग नहीं करता वही सच्चा ब्रह्मचारी है हे द्विजिस्रेष्ट यह मैंने ग्रिहस्त के ब्रह्मचरे का वर्णन किया है यह ब्रह्मचरे ग्रिहस्त पूरसों को सदा मुक्ति प्रदान करने वाला होता है अब मैं यतियों अर्थात सन्याश्यों के ब्रह्मचरे का वर्णन करूँगी आप ध्यान देकर सुने यति को चाहिए कि वह इंद्री संयम और सत्य से युक्त होकर पाप से सदा डरता रहे तथा इस्त्री के संग का परिध्याग करके ध्यान और ज्यान में निरंतर सनलग्ण रहे यह यतियों का ब्रह्मचरे बतलाए गया है अब आपके समक्ष वान प्रस्त के ब्रह्मचरे का वर्णन करती हूँ आप सुनिए वान प्रस्ती को सदाचार से रहना और कामक्रोध का परिध्याग करना चाहिए या उच्छवृति से जीविका चलाए और प्राणियों के उपकार में सनलग्ण रहे या वान प्रस्त का ब्रह्मचरे बताया गया अब सत्य का वर्णन करती हूँ जिसके बुद्धी पराय धन और पराय इस्त्रियों को देखकर लोलूपतावश उनके प्रती आसक्त नहीं होती वही पुरुष सत्तिनिष्ट कहा गया है अब दान का वर्णन करती हूँ जिससे मनुष्य जीवित रहता है भूख से पीडित मनुष्य को भोजन के लिए अनवश्य देना चाहिए उसको देने से महान पुने प्राप्थ होता है तथा दाता मनुष्य सदा अमरित का उपभोग करता है अपने वैभव के अनुसार प्रती दिन कुछ नकुछ दान करना चाहिए प्रिथवी, जल, अन, मीठी बोली, आसन, वस्त्रिया निवासस्थान और पैरध होने के लिए जल ये सब वस्त्वें जो प्रती दिन अतिती को निश्कपट भाव से अरपण करता है वह इह लोक और परलोक में भी आनंद का अनुभव करता है तथा दान और स्वाध्याय आदी शुब कर्मों के द्वारा अपने प्रत्येक दिन को सफल बनाता है वह इस जगत में मनुष्य होकर भी देवता ही है इसमें तनिक भी संदेय की बात नहीं है अब मैं सांगो पांग धर्म के साधन भूत उत्तम नियमों का वर्णन करती हूँ जो देवताओं और ब्रामणों की पूजा में सनलगन रहता है नित्य निरंतर शौच संतोष आदी नियमों का पालन करता है तथा दान वरत और सब्रकार के परुपकारी कारियों में योग देता है उसके इस कारिय को नियम कहा गया है हे द्विजसेष्ट अब मैं क्षमा का स्वरूप बतलाती हूँ ध्यान से सुनिये दूसरों द्वारा की हुई अपने निंदा सुनकर अत्वा किसी के द्वारा मार खा कर भी जो क्रोध नहीं करता और स्वेम मार खा कर भी मारने वाले व्यक्ति को नहीं मारता वक्षमासील कहलाता है अब शौच का वरन करती हूँ जो राग द्वेश से रहित होकर प्रति दिन स्नान और आचमन आदी का व्यवहार करता है वह इस प्रकार जो बाहर तथा भीतर से भी शुद्ध है उसे शौच युक्त अर्थात पवित्र माना गया है अब मैं अहिंसा का रूप बतलाती हूँ विग्य पुरुष को किसी विशेश अवश्यक्ता के बिना एक तिन का भी नहीं तोड़ना चाहिए संयम के साथ रहकर प्रतेक जीव की हिंसा से दूर रहना चाहिए और अपने प्रति जैसे बरताव की इच्छा होती है वैसा ही बरताव दूसरों के साथ स्वेम भी करना चाहिए अब मैं शांती के स्वरूब का वर्णन करती हूँ आप ध्यान से सुनिए शांती से सुख की प्राब्ती होती है अता शांती पुर्ण आचरन करना करता भी है कभी खिन नहीं होना चाहिए प्राणियों के साथ वेर भाव का सर्वता परिद्याग करके मन में भी कभी वेर का भाव नहीं आने देना चाहिए अब अस्तेय का स्वरुप बतलाती हूँ परधन और परिस्त्री का कतापी अपहरण न करे मन वाणी तता शरीर के द्वारा भी कभी किसी दूसरे की वस्तुलेने की चेश्टा न करे अब दम का वरणन करती हूँ इंद्रियों का दमन करके मान के द्वारा उन्हें प्रकास देते रहना और उनकी चंचलता का नाश करना चाहिए इससे मनुष्य में चेतना का विकास होता है अब मैं सुस्रुषा का स्वरुब बतलाती हूँ मन वाणी और शरीर से गुरु जनों की सेवा करना और गुरु के कार्य साधन में लगे रहना सुस्रुषा है हे द्विजिस्ट इस प्रकार मैंने आपसे धर्म का सांगो पांग वड़न किया जो मनुष्य ऐसे धर्म में सदा सनलगने रहता है उसे संसार में पुनह जन्म नहीं लेना पड़ता यह मैं आपसे सच सच कह रही हूँ हे महाप्राग्य यह जानकर आप धर्म का अनुसरण करें सुम्शर्मा ने पूछा हे देवी तुम्हारा कल्याण हो तुम इस प्रकार धर्म की परमपुन्यमाई उत्तम व्याख्या कैसे जानती हो किसके मूँ से तुमने यह सब सुना है सुम्ना बोली हे महामते मेरे पिता का जन्म भार्गो वंस में हुआ है वे संपुण शास्त्रों के ज्यान में निपुण है उनका नाम है महर्शी चवन मैं उन्ही की कन्या हूँ ये मुझे प्राणों से भी अतिक प्रियमानते थे जिस जिस तिर्थ, मुनी, समाज तथा देवाले में वे जाते थे मैं भी उनके साथ वहाँ जाये करती थी मेरे पिताजी के एक मित्र है जिनका नाम है वेदिशर्मा कौशिक वंस में उनका जन्म हुआ है एक दिन वे घूमते घामते पिताजी के पास आए उस समय में बहुत दुखी थे और बारम बार चिन्ता मग्न हो जाते थे तब उनसे मेरे पिताजी ने कहा हे सुवरत मालूम होता है कि आप किसी दुख से संतप्त है आपको दुख कैसे प्राप्थ हुआ है मुझे इसका कारण बतलाईए यह सुनकर वेद सर्मा ने कहा कि मेरी स्त्री बड़ी साध्वी और पतिवरता है किन्तु अब तक उसे कोई पुत्र नहीं हुआ मेरा वंस्च चलाने वाला कोई नहीं है यही मेरे दुख का कारण है आपने पूछा था इसलिए बताया है इसी वीश में कोई सिद्ध पुरुस मेरे पिता के आश्रम पर आए पिता जी और वेद शर्मा दोनों ने खड़े होकर भक्ति पुरुवक सिद्ध का पूजन किया भुजन आदी उपचारों और मीठे वचनों से उनका स्वागत किया फिर आपने जिस प्रकार से पहले प्रशन किया था उसी प्रकार उन दोनों ने भी सिद्ध से अपने मन की बात पूछी तब धर्मात्मा सिद्ध ने मेरे पिता और उनके मित्र से इस प्रकार कहा कि धर्म के अनुष्ठान से ही श्त्री पुत्र और धन धाने की प्राप्ती होती है उनके उपदेश से वेद शर्मा ने धर्म का अनुष्ठान पूरा किया उस धर्म से उन्हें महान सुख और सुयोग्य पुत्र की प्राप्ती हुई उन सिद्ध महात्मा के संग से ही धर्म के विशय में मेरी बुद्धी का ऐसा निश्चे हुआ है सुम शर्मानी पूछा हे प्रिये धर्म से कैसी मृत्यू और कैसा जन्म होता है शास्त्र के अनुसार उस मृत्यू और जन्म का लक्षन जैसा निशित किया गया हो वह सब मुझे बताओ सुमना बोली हे प्राणनात जिसने सत्य, शौच, छमा, शांती, तीर्त और पुनियादी के द्वारा धर्म का पालन किया है उसके मृत्यू का लक्षन बतलाती हूँ धर्मात्मा पुरुष को मृत्यू के समय कोई रोग नहीं होता उसके शरीड में कोई पीडा नहीं होती श्रम, गलानी, स्वेद और भ्रांती ये उपद्रो भी नहीं होते गीत ज्यान विशारद, दिव्यरूपधारी गंधर्व और वेद पाठी ब्रामः उसके पास आकर मनुहर स्थूति किया करते हैं वस्वस्थ रहकर सुखदायक आसन पर विराजमान होता है अत्वा देव पूजा में बैठा होता है ऐसा भी हुआ करता है कि धर्म पारायण बुद्धिमान पुरुष मृत्यू काल में स्नान के लिए तीर्थ स्थान में पहुचा हुआ हो अगनी होत्र, ग्रिह, गोशाला, देवमंदिर, बगीचा, पोखरा, पीपल या बढ़ का व्रिक्ष तथा पाकर अत्वा, बेल का पेड़ ये मृत्यू के लिए पवित्र स्थान माने गए हैं धर्मात्मा पुरुष धर्मराज के दूद को प्रत्यक्ष देखता है वे सने से युक्त और मुस्कुराते हुए दिखाई देते हैं वह मरने वाला जीव, स्वप्न, मोह तथा क्लेश के अधीन नहीं होता धर्मराज के दूद उससे कहते हैं हे महाभाग, परम गुधिमान धर्मराज आपको बुला रहे हैं दूतों की यह बात सुनकर उसे मोह और संदेह नहीं होता उसका चित्प्रसन हो जाता है वह ज्ञान विज्ञान से संपन्न होकर भगवान श्री विश्णु का स्मरण करता है और संतुष्ट एवं रिष्ट चित्प होकर उन दूतों के साथ चला जाता है सोम्शर्मा ने पूछा हे भद्रे पापियों की मृत्यू किन लक्षणों से युक्त होती है उसका भी विस्तार पुर्वक वडण करो तब सुमना बोली हे प्राणनात सुनिए मैं महापात की मनुष्यों की मृत्यू के स्थान और चेष्टा का वडण करती हूं दुष्टात्मा पुरुष विष्ठा और मुत्र आदी अपवित्र वस्तूओं से युक्त और पापियों से भरे हुए भू भाग में रहकर बड़े दुख से प्रांत्याग करता है चांडाल के स्थान पर जाकर दुख पुर्वक मरता है गधों से घिरी हुई भूमी में वैश्या के भवन में तथा चमार के घर में जाकर वह मृत्यू को प्राप्त होता है हड़ी चमडे और नकों से भरी हुई प्रिथ्वी पर पहुँचकर दुष्टात्मा पुरुष के मृत्यू होती है अब मैं उसे ले जाने की इच्छा से आई हुए यमदूतों की चेश्टा का बढ़न करती हूँ वे अत्यंत भयानक घोर और दारुन रूप धारन किये आते हैं उनके शरीर अत्यंत काले पेट लंबे लंबे और आखे कुछ-कुछ पीली होती है कोई पीले कोई नीले और कोई अत्यंत सफेद होते हैं पापी मनुष्य उन्हें देखकर काप उड़ता है उसके शरीर से बारंबार पसीना चूटने लगता है अब मैं दुखी जीव की चेश्टा बताती हूँ लोग और स्वाद से मोहित होकर पापी पुरुस जो पराय धन और परायस्त्रियों का पहरण किये रहते हैं पहले दूसरे से रिण लेकर बाद में उसे चुका नहीं पाते तथा असत प्रतिग्रह आदी जो अन्य बड़े-बड़े पाप किये रहते हैं शारांस यह कि मृत्यू से पहले वे जितने भी पाप का आचरण किये रहते हैं वे सभी महापापी के कंठ में आकर उसके कफ को रोग देते हैं और दुस्स्य दुख पहुंचाते हैं असाहिय पीडा से उसका कंठ घरगराने लगता है वह बारंबार रोता और माता पिता भाई पत्नी तथा पुत्रों का स्मरण करता है फिर महापाप से मोहित होकर वह सबको भूल जाता है अत्यंत पीडा से व्याकुल होने पर भी उसके प्राण शीगरता पुरवक नहीं निकलते वह कापता तलमलाता और रह रहकर मुर्शित हो जाता है इस प्रकार लोब और मोह से युक्त मनुश्य सदा मुर्शित होकर ही प्राण जाता है तत्पस्चात यमराज के दूत उसे यमलोक में ले जाते हैं उस समय जो उसको दुख भोगना पड़ता है उसका वड़न करती हूँ जहां धेर के धेर अंगारे बिचे होते हैं उस मार्ग पर पापी को घसीडते हुए ले जाये जाता है वहाँ बह दुश्टात्मा जीव बारम बार आग में जलता और छटपटाय करता है जहां बारह सुर्यों के ताप से युक्त अत्यंत तिव्र धूप पड़ती है उसी मार्ग से उसे पहुँचाया जाता है वहाँ बह सुर्य की प्रचंड किरणों से संतप्त और भूग प्यास से पीडित होता रहता है यमदूत प्यास से उसे गदा, डंडे और फरसों से मारते, कोडों से पीड़ते तथा गालियां सुनाते हैं तदरंतर वे पापी को उस मार्ग पर ले जाते हैं जहां जाड़ा अधिक पड़ता है और ठंडी हवा का जोका सहना पड़ता है पापी पुरुष सीथ से पीडित होकर उस मार्ग को तै करता है यमदूत उसे घसीडते हुए नाना प्रकार के दुर्गम स्थानों में ले जाते हैं इस प्रकार देवता और ब्रामणों की निंदा करने वाले संपुण पापों से युक्त दुष्टात्मा पापी पुरुष को यमराज के दूत यमलोक में ले जाते हैं वहां पहुँचकर वह दुष्टात्मा यमराज को काले अंजन की राशी के समान देखता है वे उग्र, दारुण और भयंकर रूप धारण की ये भैसे पर समार दिखाई देते हैं अनेकों यमदूत उन्हें घेरे खड़े रहते हैं, साथ ही सब प्रकार के रोग और चित्रगुप्त भी उपस्चित होते हैं हे दुष्ट उस समय भगवान धर्मराज का मुख विक्राल दाढ़ों के कारण अत्यंत भयानक और काल के समान प्रतीत होता है यमराज धर्म में बाधा डालने वाले उस महापापी दुष्ट को देखते और अत्यंत दुखदाई दुष्टा अस्त्रशस्त्रों द्वारा पीड़ा पहुचाते हुए उसे कठोर दंड देते हैं वह पापी एक हजार युगों तक नाना प्रकार की यातनाओं में पकाये जाता है इस प्रकार दुष्ट बुद्धी वाला पापात्मा मनुष्य अपने पाप का उपभोग करता है तत्पस्चात वह जिन-जिन योनियों में जन्म लेता है उसका भी वड़न करती हूँ कुछ काल तक कुट्टे की योनि में रहकर वद्धुष्टात्मा अपना पाप भोगता है उसके बाद व्याक्र और फिर गधा होता है तदनंतर बिलाव, सुवर और साप की योनि में जन्म लेता है इस तरह संपुर्ण पाप योनियों में उसे बारंबार जन्म लेना पड करता है इस प्रकार मैंने आप से पाप यों के जन्म का सारा व्रितान्था भी बतला दिया हरे क्रिश्ना आज की कथा का यहीं पर्समापन करती हूं उमीद करती हूं आज की कथा आपको जरूर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए और अगर संबो हो तो वीडियो को शेयर भी किया कीजिए और हां नवरात्री में दुर्गा शत्षती पाट और प्रति दिन की पूजा विधी की वीडियो हर रोज चैनल पर अपलोड होकी आप लोग पूरी नवरात्री में जुड़े रहिए ताकि सभी वीडियो आप लोग देख पाएं और अ अडिमा आधी आठों सिध्या उनकी सेवा कर रही है और आठ हाथों में शंक, चक्र, ढाल, तलवार, गदा, बाण, धनुष और पाश अर्थात, फंदा धारन किये हुए हैं वेही ओमकार स्वरूप प्रभू सब प्रकार से, सब ओर से मेरी रक्षा करें मत्सिमूर्दी भ विक्रम भगवान आकाश में मेरी रक्षा करें, जिनके घोर अट्टहास करने पर सब दिशाएं गोंज उठी थी और दैत्य पत्नियों के गर्भ गिर गये थे, वे दैत्य यूथ पत्यों के शत्रु भगवान डिसिम, किले, जंगल, रण भूमी आधि विकट स्थानों में मेरी रक्षा करें, अपनी दाढ़ों पर प्रित्वी को उठा लेने वाले यग्यमूर्दी वाराह भगवान मार्ग में, परशुराम जी परवतों के शिखरों पर, और लक्ष्मन जी के सहित भरत के बड़े भाई, भगवान राम चंद्र प्रवास के समय मेरी रक्षा करें भगवान नारायन मारण मोहन आदि भयंकर अभिचारों और सब प्रकार के प्रमादों से मेरी रक्षा करें, रिसी स्रेष्ट नर्ग गर्व से, योगेश्वर भगवान दत्तात्रे योग के विग्नों से, और त्रिगुणा अथी पति भगवान कपिल कर्म बंधन से मेरी रक्षा करें, परम रिसी सनत कुमार काम देव से, हाईगिरिव भगवान मार्ग में चलते समय देव मूर्तियों को नमस्कार आदि न करने के अपराद से, और देवर्शी नारत सेवा पराधों से, और भगवान कच्छप सब प्रकार के नर्कों से मेरी रक्षा करें, राम जी मनुष्यकृत कष्टों से, और श्री सेस जी क्रोध वश नामक सर्पों के गणों से मेरी रक्षा करें, भगवान श्रीकिष्ण द्वयपायन व्यास जी अज्यान से तथा बुद्ध देव पाखंडियों से और प्रमाद से मेरी रक्षा करें, धर्म रक्षा करने महान अवतार धारन करने वाले भगवान कल की पाप बहुल कलिकाल के दोशों से मेरी रक्षा करें, प्रतहकाल भगवान केशव अपनी गदा लेकर, कुछ दिन चड़ जाने पर भगवान गोविंद अपनी बासुरी लेकर, और दो पहर के पहले भगवान नारायन अपनी त अधनुष लेकर मेरी रक्षा करें, और सायंकाल में ब्रह्मा आधी, त्रिमूर्तिधारी माधव, सुर्यास्त के बाद रिशीकेस, अर्धरातरी के पूर्वत तथा अर्धरातरी के समय, अकेले भगवान पद्मनाभ मेरी रक्षा करें, रातरी के पिछले प्रहर में, श्र आपके किनारे का भाग प्रलय कालिन अगनी के समान अत्यन्त तिवर हैं आप भगवान की प्रेड़ा से सबोर घूमते रहते हैं जैसे आग वायू की सहायता से सूखे घासपूस जला डालती हैं वैसे ही आप हमारी शत्रू सेना को शीग्र से जला दीजिए जला दीजिए हे कौमुद की गदा आप से छूटिने वाली चिंगारियों का स्पर्स वज्र के समान असाय है आप भगवान अजित की प्रिया हैं और मैं उनका सेवक हूँ इसलिए आप कुश्मांड विनायक यक्ष राक्षस भूत और प्रेतादी ग्रहों को अभी कुचल डालिए कुचल दीजिए एवं यातुधान, प्रमत, प्रेत, मात्रिका, पिशाज तथा ब्रह्म राक्षस आदी भयावने प्राणियों को यहां से तुरंत भगा दीजिए भगवान की श्रेष्ट तलवार आपकी धार बहुत तीक्षड हैं आप भगवान की प्रेरणा से मेरे शत्रूओ को छिन भिन कर दीजिए भगवान की प्यारी ढाल आप में सैक्णों चंद्राकार मंडल है आप पाप द्रिष्टी पाप आत्मा शत्रूओं की आखे बंद कर दीजिए और उन्हें सदा के लिए अंधा बना दीजिए सुर्य आदिग्रह, धूम केतु, पुछल तारे आदी केतु, दुष्ट मनुस्य, सर्प आदी रेंगने वाले जन्तु, दाढ़ों वाले हिंसक पशु, भूत प्रेत आदी तथा पापी प्राणियों से हमें जो जो भै हो और जो हमारे मंगल के विरोधी हो, वे सभी भगवान के नाम, रूप तथा आयूधों का कीर्टन करने से ततकाल नश्ठ हो जाएं, ब्रिहद रथंतर आदी सामवेदिय स्तोत्रों से जिनकी स्तूति की जाती है, वे वेद मूर्ती भगवान गरूर और विश्वक सेंजी अपने नामों चारण के प्रभाव से हमें सब प्रकार की विपत्तियों से बचाएं, श्रीहरी के नाम, आहन, आयुद तथा स्रेष्ट पार्सद हमारी बुद्धी, इंद्रिय, मन और प्राणों को सब प्रकार की आपत्तियों से बचाएं, जितना भी कार्य अत्वा कारण रूप जगत है, वह वास्तों में भगवान ही है, इस सत्य के प्रभाव से हमारे सारे उपद्रव नश् चुके हैं, उनकी द्रिष्टी में भगवान का स्वरूप समस्त विकल्पों से रही थे, भेदों से रही थे, फिर भी वे अपनी माया शक्ती के द्वारा भूशन, आयुद और रूप नामक शक्तियों को धारन करते हैं, यह बात निश्चित रूप से सत्य है, इस कारण सर वत्र सब स्वरूपों से हमारी रक्षा करें, जो अपने भयंकर अटहास से सब लोगों के भय को भगा देते हैं, और अपने तेज से सब का तेज ग्रश लेते हैं, वे भगवान रिसिम्म, दिशा विदिशा में, नीचे उपर बाहर भीतर सब ओर से हमारी रक्षा करें, हे इस नारायन कवच को धारन करने वाला पुरुष जिसको भी अपने नेत्रों से देख लेता है अत्वा पैर से छू देता है ततकाल समस्त भायों से वो मुक्त हो जाता है जो इस वैशनवी विद्या को धारन कर लेता है उसे राजा, डाकू, प्रेद, पिशाच, आदी और बा शरीर मरू भूमी में त्याग दिया अब जहां उस ब्रामभण का शरीर पड़ा था उसके उपर से एक दिन गंधर्वराज चित्ररत अपनी इस्त्रियों के साथ विमान पर बैठ कर निकले वहां आते ही वे नीचे की और सिर्किये विमान सहित आकास से प्रिथ्वी परगि पुर्व वाहिनी सरस्वती रदी में प्रवाहिद कर दिया और फिर स्नान करके वे अपने लोग को चले गए श्री सुकदेव जी कहते हैं हे परिक्षित जो पुरुष इस नारायन कवच को समय पर सुनता है और जो आदर पुर्व किसी धारन करता है उसके सामने सभी प्रा पुर्मी में असरों को जीत लिया और वे त्रैलुख्य लक्ष्मी का उपभोग करने लगे श्री नारायन कवच संपरुण हुआ श्री राधा क्रिपा कटाक्ष स्तोत्र मुनिंद्र व्रिंद वंदिते त्रिलोक शोक हारिळी प्रसन्न वक्त्र पंक जेनि कुंज भूविलासिनी व्रजेंद्र भानु नंदिनी व्रजेंद्र सूनु संगते कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम अशोक व्रिक्ष वल्लरी वितानमंड पस्तिते प्रवाल बाल पल्लव प्रभारुणांध्रिको मले वराभय स्फुरत करे प्रभूत संपदालये कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम अनंग रंग मंगलं प्रसंग भंगुरं भुवाम सविब्रमं ससंप्रमं द्रिगंत बाण पातने निरंतरं वशीकृत प्रतीत नंद नंदने कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम तडित्सुवर्ण चंपक प्रदिप्त गोर विग्रहे मुख प्रभा परास्त कोटि सार देंदु मंडले विचित्र चित्र संचरत्च कोर शावलोचने कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम मदोन्मदादि योवने प्रमोदमान मंडिते प्रियानुराग रंजिते कलाविलास पंडिते अनन्य धन्य कुंज राज्य काम केली कोविदे कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम अशेश हाव भाव धीर हीर हार भूसिते प्रभूत शात कुम्ब कुम्ब कुम्बि कुम्ब सुस्तनी प्रसस्त मंद हास्य चुर्ण पुर्ण सोक्य सागरे कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम मिरिणाल वाल वल्लरीत रंग रंग दोर्लते लताग्र लास्य लोल नील लोच नावलो कने ललल्लुलन मिलन्मनोग्य मुग्ध मोहिनाश्रिते कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम सुवर्ण मल्ली कांचित त्रिरेक कम्बु कंठगे त्रिसुत्र मंगली गुण त्रिरत्न दिप्ति दीधिते सलोल नील कुंतल प्रसून गुच्छ गुम्फिते कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम नितंब बिंब लंब मान पुष्प मेखलागुणे प्रशस्तरत्न केंकिडी कलाप मध्य मन्जुले करिंद्र शुन्ड दंडिकाव रोह शोभ गोरुके कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम अनेक मंत्र नाद मंजुनू पुरार वस्खलत समाज राज हंस वंश निक्वडाति गोरवे विलोलहेम वल्लरी विडंब चारु चंक्रमे कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम अनन्त कोटि विश्णू लोक नम्र पद्मजार्चिते हिमाद्रिजा पुलोम जाविरिंचे जावर प्रदे अपार सिध्धि रिधि दिग्ध सत्पदांगुली नखे कदाकरी स्यसीहमाम क्रिपाक टाक्ष भाजनम मखेश्वरी क्रियेश्वरी स्वधेश्वरी सुरेश्वरी त्रिवेद भारतीश्वरी प्रमाण साषनेश्वरी रमेश्वरी क्षमेश्वरी प्रमोद काननेश्वरी ब्रजेश्वरी व्रजाधिपे श्रिराधिके नमोस्तुते इतीम मद्भुतं स्तवं निशम्य भानु नंदिनी करोतु संततं जनं प्रिपाक टाक्ष भाजनं भवेत्त दैव संचित त्रिरूप कर्म नाशनं लभेत्त दाब्रजेंद्र सुनु मंडल प्रवेशनं जै जै श्री राधे जै जै श्री राधे ओम विश्वम विश्वर वचटकारो भूत भव्य भवत्रभु भूत कृत भृत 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 भावो भूत भूत वाहन पूत आत्मा पर्मात्माच मुक्तानां परमागती अव्यय पुर्सा साक्षी शेत्रग्यो अक्षर एवच योगो योग विदामनेता प्रधान प पुर्सोत्तमा, सर्वह शर्व शिवस्थाणुर भूतादिर निद्रुया संभवो भावनो भरता प्रवभ प्रभुरीष्वरा स्वयंभू शंभू राधित्यः पुस्कराक्षो महास्वन अनादी निधनोधा ता विधाताधा तुरुदतमा अप्रमेयो, रिशीकेश, पद्मनाभो, अमर अप्रभु, विश्वकर्मा, मनुस्त्वस्थ, अस्थ, अस्थ, विरोधुव, अग्राहिया, शाष्व, दहक्रिष्णो, लोहिताक्ष, अप्रतर्दन, प्रभुतस्त्रिककुपधाम, पवित्रम्मंगलंपरं, इशानह, प्र प्रत्यया, सर्वदर्षन, अजसर्वे, स्वरसिध, सिध्धे, सर्वा, दिर्चुत, व्रिशाकपिर्मेयात्मा, सर्वयोगविनीश्रित, वसुर्वसुमना, सत्या, समात्मा, सम्मितासमा, अमोग, पुंडरी, काक्षो, व्रिशकरमा, अव्रिशाकृति, रुद्रो, ब चतरुईवह चतरुद्रष्ट चतरभुजा, अनगो विज्यो जेता, विश्वयो निह पुनर्वसू, उपेंद्रो वाम नह प्रांशुरु मोखा सुचरुरुजेता, अतिंद्रह संग्रह सर्गो धृतात्मा अनियमोयम, वेद्यो वेद्या सदायोगी, वीरहा माध्यो मद अनिरुद्ध सुरानंदो गो विन्दो गो विन्दामपती। अनिरुद्ध सुरानंदो गो विन्दो गो विन्दो गो विन्दामपती। अनिरुद्ध सुरान गो विन्दो गो विन्दो गो रिद्धामपती। युगादिकृत युगावर्तो नेकमायो महाशना अद्रिश्य अव्यक्त रूपस्च सहस्त्रजित नंते जिते इस्टो अविसिष्ट सिष्टेष्ट सिखंडी नहु सोवरिश प्रोधा क्रोध कृत करता विश्वभाहुर महीधरा अच्चुत प्रतित प्राण प्राण द प्रतिष्टित सकंद सकंद धरोधूर्यो वर्दोवायु वाहन वासुदेव ब्रिहद्भानु रादिदेव पुरंद्र अशोकस्तार अनस्तार शूरसोर इर्जनेश्वर अनुकूलह सतावर्त पदमी पद्मनी भेख्षण पद्मिनाभो अर्विंदाक्ष पद्मगर्भ शरीडभित महर्धिरित दोलगीच्त महाकषो गरुडद्वज अतुलहर भोवीमो समयक जो हविरहरी सर्वलक्षनलक्षन्यों लक्ष्मिवान समितिन जया विक्षरो रोहितो मार्गो हेतूर्दा मोधरसा महीधरो महाभागो वेगवानमिताशन उद्भवाचो भणो देवा स्री गर्भ परमेश्वर करणम कारणम करता विकरता गहनो गुवा व्यवसायो व्यवस्थान संस्थान स्थान दोध्रुव, परर्थी परमस्पस्तुष्ट, पुष्ट असुभेग्षण, रामो विरामो विर्जो मार्गो नेयो नेयो नेय, वीर शक्तिमतांज्रेष्टो, धर्मो धर्मविदुत्तम, व्यकुंठ, पुर्ष, प्राण, प्र अनिर्विन्न स्थविष्ट्वबू धर्मयूपो महा मख नक्षत्रने मिर नक्षत्री छमा चाम समीहना यजज़यो महिजयस्चक रतूसत्रम सतामगती सर्वतर्शीवि मुकतातमा सर्वग्योग्यानमुत्तमम्, सुव्रथ सुम्ठ सुष्मा, सुखोसा, सुखदासु हृत, मनोहरो जितक्रोधो, वीरभाहुर, विदारण स्वापना स्वव सोव्यापी नैकात्मानेक कर्मकृत बत्सरोवसलोवसी रत्नगर्भो धनेश्वर धर्मगुप धर्मकृत धर्मी सदसक्षरमक्षरम अविज्याता सहस्त्रांसुर्विधाता अकृत लक्षन गबस्तिनेमी सत्वस्थ सिंहो भूत महेश्वर आदि देवो पुरिद भूगता, कपिंद्रो भूरिदक्षिन, सोमःपो अमृत पहजोमा, पुरुजित पुरुसत्तमा, विनयोजय, सत्यसंधोदा, शाह, सात्पतांपती, जीवो विनयता, साक्षी, मुकुंदो, अमित विक्रमा, अम्भो निद्रनंतात्मा, महोद धी इशयोंतकह, अ आनंदो, नंदो, नंदो, नंद, सत्यधरमा, अत्रिविक्रमा, महर्शी, कपिला, चार्य, कृतज्योमे, दिनीपती, त्रिपदस्त्त्रि दशाध्यक्षो, महाश्रिंग, कृतांत्रित, महावराहु, गोविन्द, सुखेळ, कनकांगदी, गुयो, गभीरो, गहनो, दिविस्तिरिक्सरवद्रिग्व्यासो, वाचश्पतिर, योनिज, त्रिसामा, साम, गहसाम, निर्वानम, भेश, जम्भिसक, सन्यास्क्रिच्छम, शान्तो, निष्ठा, शान्ति, ही परायनम, शुभांग, शान्ति, दस्रष्टा, कुमुदा, गुवलेशय, गोहितो, ग पतिर गोप्ता, व्रिश भाग्चो, व्रिशाप्रिया, अनिवर्ति, निवर्तात्मा, संचेप्ताचे, एमिक्रिच्छिव, स्रिव स्वक्षा, श्रीवास, श्रीपती, श्रीमतांबर, श्रीदा, श्रीणिवास, श्रीनिधी, श्रीविभावन, श्रीधर, श्रीकर, श्र अर्चिश मानर्चिता कुम्भो विशुधात्मा अविशोधना अनिरुद्धो अप्रतिरत प्रद्युम्नोँ अमित विक्रमँ गतता न अविशुधना ऑनि comunque आत्ररित प्रता elaborate 때्र। । प्रम्ह विद्ब्राम्हने ब्रम्ही ब्रम्हग्यो ब्राम्हन प्रिया। दोदिप्तो दूठरो था पराजित विश्व मूर्तिर महा मूर्तिर दिप्तमूर्तिर मूर्तिमान अनेकमूर्तिर अभ्यक्त शत्मूर्ति शतनननः एको नेक सवक किम यतद पदमनुत्तमाम लोकबंधुर लोकनाथो माधोवो भक्तवसल सुवर्णवर्णो हे मांगो वरांगश चन्दनांगदी वीरहा विश्मह शुन्यो घृताशीर चलस्चल अमानी मान दोमान्यो लोकस्वामी त्रिलोकद्रिक सुमेधा मेधजो धन्या सत्यमेधा धराधर तेजो वरिश्य द्वितिधर शर्वसस्त्र भृतामवर प्रग्रहो निग्रहो व्यग्रो नैक श्रिंगो गताग्रज चतुर मूर्तिस चतुर बाहुस चतुर व्युह स्चतुर गती चतुर आत्मा चतुर भावस चतुर वेद विदे कपात समावर्तो अनिवरितात्मा दूर जयो दुरती क्रमा दूर लभो दुर गमो दुर्गो दुरावासो दुरारिहा शुभांगो लोग सारंग शुतन्तु श्तन्तु वर्धन इंद्र कर्मा महा कर्मा कृत कर्मा कृतागमा उद्भव सुन्दर सुन्दो रत्ननाभ सुलोचन अ शत्रुजी छत्रुतापन, न्यग्रोधो दुम्बरो अस्वस्त स्चानुरांध्र निशूदन, सहस्त्राट्ची ही सप्त जीव, सप्तेधा सप्त बाहन, अमुर्धिरणगो अचिंत्यो, भैक्रिद भैनासन, अनुर्ब्रिहत क्रिशास्थूलो, गुल्ब्रिण निर्गु सत्य धर्म परायन, अभि प्रयाया, प्रियार होरह, प्रियक्रीत पिल्ति वर्धन, विहाय सगतेर्जोती, सुरुचिर हुद भुग विभु, रविर विलोचना, सुरिय, सविता रविलोचना, अननन्तो हुद भुग भोगता, सुखदो नैक जोगरज, अनि रिविन्न रवित वर्धन, अन्तर गभीरात्म, विदिश, वियादि शोदिश, अनाधीर भुर्भु, लक्षमी, सुविरो, रुगarnaगद, जन नो जन जन मादिर भीमो भीम पराक्रम, आधार नील्य योधाता, पुस्पहास प्रजागर, उर्ध्वग सत्पताचार, प्राणदह प्रणवापण, प्रमानम प्राण नील्य प्राण भृत प्राण जीवन, तत्वम तत्व विदे कात्मा जन्मे मृत्यो जरातिग, और अब आप सुनेंगे श्री तुलसी चालीशा, श्री तुलसी महराणी, करू विने सिरनाई, जो मम हो संकट विकट, दीजे मात नशाय, नमो नमो तुलसी महराणी, महिमा अमितन जाय बखानी, दीओ विष्ण तुमको सन माना, जग में चायो सुयस महाना, विष्ण प्रिया जय जयति भवानी, तिहू लोक की हो सुख खानी, भगवत पूजा करे जो कोई, बिना तुम्हारे सफल न होई, जिन घर तव नहीं हो निवासा, उस घर कर ही विष्ण नहीं बासा, करे सदा जो तव नित सुमिरन, तेही के काज हो या सब पूरन, कार्तिक मास महात्म तुम्हारा, ताको जानत सब संसारा, तव पूजन जो करे कुवारी, पावे सुन्दर वर्सु कुमारी, करे जो पूजा नित प्रतिनारी, स सुख संपति से होय सुखारी, बृद्धा नारी करे जो पूजन मिले भक्ति होवे पुल कितमन, श्रद्धा से पूजे जो कोई, भवनिदि से तर जावे सोई, कथा भागवत यग्य करावे, तुम बिर नहीं सफलता पावे, चायो तब प्रताप जग भारी, ध्यावत चित धारी, तुम्ही मात यंत्रन तंत्रन में, सकल काज सिद्धी होवे छण में, ओश धिरूप आप हो माता, सब जग में तव यश विख्याता, देवरिशी मुनी और तप धारी, करत सदा तव जय जय कारी, वेद पुरानन तव यश गाया, महिमा अगम पार नहीं पाया, नमो नमो जय जय सुख कारनी, नमो नमो जय दुख निवारनी, नमो नमो सुख संपति देनी, नमो नमो अग काटन चेनी, नमो नमो भक्तन दुख हरनी, नमो नमो दुष्टन मद चेनी, नमो नमो भव पार उतारनी, नमो नमो पर लोक सुधारनी, नमो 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 निज भक नमो नमो जने काज सवारनी, नमो नमो जै कुमति नशावनी, नमो नमो सब सुख उपजावनी, जयती जयती जय तुलसी माई, ध्याउं तुमको शीष नवाई, निजजन जानी मोही अपनाओ, बिगडे कारज आप बनाओ, करूं बिनै मैं मात तुमारी, पूरण आशा जोरी मनाऊ, निशदिन तेरे ही गुडगाऊ, करहु मात अब मो पर दाया, निर्मल होए सकल मम काया, मांगू मात यही बर दीजे, सकल मनो रथ पूरण कीजे, जानू नहीं कचुनेम अचारा, छमहु मात अपराद हमारा, बारह मास करे जो पूजा, ता सम जग में और नही दूजा, प्रथ मही गंगा जल मंगवावे, फिर सुन्दर श्नान करावे, चंदन अक्षत पुष्प चढ़ावे, धूप दीप नैवेद्य लगावे, करे आचमन गंगा जल से, ध्यान करे, रिदै निर्मल से, पाठ करे फिर चाली साकी, अस्तुति करे मात तुल साकी, य अरे मास कार्तिक का साधन सोवे नित पवित्र हुई जाही, है यह कथा महा सुखदाई, पढ़े सुने सोभवतर जाही, यह श्री तुल सी चाली सा, पाठ करे जो कोई, गोविंद सो फल पावही, जो मन इच्छा होई, तुल सी चाली सा संपूड, और अब आप सुनेंगे तुलसी महरानी की आर्थी धन्य तुलसी पूरण तप कीनो, शालिग राम की बनी पटरानी नमो नमो, तुलसी महरानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो जाके पत्र मंजरी को मले, श्रीपती कमले चरण लपटानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो, तुलसी महरानी नमो नमो धूप दीपने वेद्य आरती, धूप दीपने वेद्य आरती, पुश्पन की वरसा बरसानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो, तुलसा महरानी नमो नमो चपन भोग छत्ति सोव्यंजन, बिन तुलसा हरी एक नमानी नमो नमो, तुलसी महरानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो सभी सखी मैया तेरो यशे गावे, भक्ति दाने दीजे महरानी नमो नमो, तुलसा महरानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो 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 तुलसा महरानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो प्रेम से बोलिए तुलसी मैया की जै दोस्तों उमीद करती हूँ आज की कथा आपको जरूर पसंद आई होगी, तो अगर कथा पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर किया कीज़े और अगर समभव हो तो वीडियो को जाता से जाता शेर कीज़े और हाँ comment box में राते राते ज़रूर लिखा कीजिए और जो भक्त इस channel पर पहली बार आए हैं आभी तक आपने channel को subscribe नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो channel को subscribe करके bell icon को ज़रूर प्रेस कर लीजिए इससे ये होगा कि इस channel पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी notification आपको सही समय पर प्राप्त होगी मिलती हूं मैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए जै श्रीवाद्री